शिवसेना सूत्रों के मुताबिक BJP के शीर्ष नेताओं के साथ शिवसेना की कई अहम बैठकें हुई थी। इन बैठकों में यह तय किया गया था कि BJP अधिकतम सीटों पर लड़ेगी, लेकिन नतीजों में किसी के हिस्से कितनी भी सीटें आईं, अगर mahayuti को बहुमत मिला तो CM एकनाथ शिंदे ही रहेंगे। उधर शिवसेना के सीनियर नेता संजय शिरसाट ने कहा है कि एकनाथ शिंदे के नाम पर चुनाव लड़ा गया, वो मुख्यमंत्री बनने के हकदार हैं। शिरसाट ने यह भी कहा कि एकनाथ शिंदे डिप्टी CM का पद मंजूर नहीं करेंगे।
क्यों आपको लगता है कि एकनाथ शिंदे जी को ही मुख्यमंत्री महाराष्ट्र का बनना चाहिए?
देखिए, इसमें लॉजिक है। जो विधानसभा का चुनाव लड़ा गया है वो एकनाथ शिंदे साहब का चेहरा सामने रख के लड़ा गया, उनके नेतृत्व में लड़ा गया। ये Devendra Fadanvis साहब भी मान्य करते हैं, वरिष्ठ नेता भी उन्होंने भी कहा है। तो इसलिए एक चेहरा लेके जब अपन चुनाव जीतते हैं तो जो चेहरा पहले सामने आया है उसको प्रायोरिटी देना चाहिए, ये हमारा कहना है, ये हमारी डिमांड है। अगर वो डिमांड अगर वो पूरी करते हैं तो लोगों में अच्छा मैसेज जाएगा। आने वाली कारपोरेशन के चुनाव है, बहुत सारी कारपोरेशन है, जिला परिषद है, ये ग्राउंड लेवल की जो सब बाकी सब संस्था है उसके अंदर एक अपनी प-, मजबूत पकड़ रहेगी, इसलिए हम एकनाथ शिंदे साहब का नाम बता रहे हैं। अब इसके बारे में क्या निर्णय लेना है ये वरिष्ठ नेता ले। हमने कभी नहीं ऐसा नहीं करेंगे तो ऐसा करेंगे, ऐसे कोई हमारा फाइट वाली बात नहीं है। ये सब पॉलिटिकल एनालिसिस करके अगर देखेंगे तो भी आपको पता चलेगा। एकनाथ शिंदे साहब का अगर सर्वे में बहुत आगे जा चुके हो, उनको पसंद ही है, तो वो पसंदी का फायदा पार्टी लेवल पे शिवसेना भाजपा ने लेना चाहिए, ये हमारा ख्याल है।